नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
राकेश टिकैत का ऐलान, आठ महीने और चलेगा किसान आंदोलन। केंद्र सरकार के तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का विरोध प्रदर्शन अब भी जारी है। इधर भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने बड़ी चेतावनी दी है। उन्होंने ऐलान कर दिया है कि आंदोलन और आठ महीने चलेगा। उन्होंने इसके साथ ही कह दिया है कि 10 मई के बाद प्रदर्शन और उग्र भी हो जाएगा। बता दें, न्यूज एजेंसी एएनआई के साथ बातचीत में टिकैत ने कहा, आंदोलन अभी आठ महीना और चलाना पड़ेगा। किसान को आंदोलन तो करना ही पड़ेगा, अगर आंदोलन नहीं होगा तो किसान की जमीन जाएगी। बता दें, उन्होंने कहा कि किसान 10 मई तक अपनी गेहूं की फसल काट लेंगे, उसके बाद आंदोलन तेजी पकड़ेगा। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि इस साल की गर्मी बीते पैंसठ साल की गर्मी का रिकॉर्ड तोड़ सकती है। बताया गया कि मार्च के खत्म होने तक पारा उनचालीस डिग्री पर पहुंच गया। ऐसे में अप्रैल और मई महीने में अधिकतम तापमान बयालीस से पैंतालीस डिग्री तक जा सकता है। मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बताया कि मार्च से ही आसमान से आग बरसना शुरू हो गया है। सूर्य की तपसी के चलते सुबह आठ बजे के बाद से ही लोगों को गर्मी का एहसास होने लगा है। झारखंड के सरकारी स्कूलों में आठवीं तक के सभी छात्र पास, जारी हुआ आदेश। झारखंड के सरकारी स्कूलों की कक्षा एक से आठवीं तक में पढ़ने वाले सभी बच्चों को बिना परीक्षा लिए ही अगली कक्षा में प्रोन्नत कर दिया गया है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इस संबंध में गुरुवार को आदेश जारी कर दिया है। इस संबंध में प्राथमिक शिक्षा निदेशक भुवनेश प्रताप सिंह की ओर से सभी उपायुक्तों को निर्देश जारी कर दिया गया है। पैंतीस सौ शिक्षकों की बम्पर भर्ती तीस अप्रैल तक करें अप्लाई। देश भर के एकलव्य विद्यालयों में हजारों शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बता दें, चौंतीस सौ उनासी शिक्षकों की नियुक्ति के लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने इच्छुक और योग्य उम्मीदवारों से तीस अप्रैल तक ऑनलाइन आवेदन मांगा है। भारत सरकार का जनजातीय कार्य मंत्रालय कुल सत्रह राज्यों के एकलव्य मॉडल आवासीय स्कूलों के लिए चौंतीस सौ उनासी शिक्षकों की भर्ती करने जा रहा है। बता दें, झारखंड के आठ एकलव्य विद्यालय भी शामिल है। इन स्कूलों में प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल और शिक्षकों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन निकाला गया है। नितिन गडकरी कल इक्कीस परियोजनाओं का करेंगे उद्घाटन, सीएम ने जाना हाल। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को पथ निर्माण विभाग और राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक में उन सड़क परियोजनाओं की विस्तृत जानकारी ली जिनका तीन अप्रैल को उद्घाटन और ऑनलाइन शिलान्यास केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी करेंगे। इस दौरान मुख्यमंत्री ने गुणवत्ता का पूरा ध्यान रखते हुए समय परियोजनाओं को पूरा करने का निर्देश दिया।
मधुपुर उपचुनाव में 40 कंपनी जिला बल के जवान पाँच दिनों तक रहेंगे प्रतिनियुक्त। मधुपुर विधानसभा सीट के लिए हो रहे उपचुनाव में 13 अप्रैल से 18 अप्रैल तक 40 कंपनी जिला बल के जवान भी लगाए जाएँगे। बता दें, देवघर के एसपी के अनुरोध पर गुरुवार को पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण मतदान के लिए देवघर जिले में सभी 40 कंपनियों की प्रतिनियुक्ति होगी। बता दें कि मधुपुर उपचुनाव में 17 अप्रैल को मतदान होगा। सरहुल पर्व सरकार के निर्देश को नकारा, पंद्रह को निकालेंगे शोभा यात्रा। सरहुल शोभा यात्रा को लेकर झारखंड आदिवासी संयुक्त मोर्चा की बैठक तेतर टोली सरना स्थल बरियातू में हुई। इसकी अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा उरांव ने की। सर्वसम्मति से मुख्यमंत्री व सरकार द्वारा सरहुल शोभा यात्रा नहीं निकालने के निर्देश को नकारते हुए पंद्रह अप्रैल को सरहुल महोत्सव का जुलूस निकालने का निर्णय हुआ। इस मुद्दे को लेकर आदिवासी संगठनों का एक प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री, राज्यपाल और आदिवासी मंत्रियों से मुलाकात करेगा। कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय की 28 छात्राएँ संक्रमित। रांची के बुंडू अनुमंडल स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय की 28 छात्राएँ कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। वहीं स्कूल का एक गार्ड भी कोरोना पॉजिटिव पाया गया है। स्कूल में कुल उनतीस लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। स्कूल के छात्रावास को सील भी कर दिया गया है। बता दें, एक साथ अट्ठाईस छात्राओं के कोरोना संक्रमित पाए जाने पर स्कूल में हड़कंप मच गया है। साथ ही स्थानीय लोगों में डर समा गया है। प्रशासन भी हरकत में आ गया है। होमगार्ड जवानों ने निकाला मशाल जुलूस। झारखंड होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के बैनर तले होमगार्ड जवानों ने गुरुवार शाम मशाल जुलूस निकाला। लगभग दस हजार की संख्या में महिला और पुरुष होमगार्ड जवान मशाल जुलूस में शामिल हुए। बता दें, मशाल जुलूस का नेतृत्व पूर्व विधायक कुशवाहा शिवपूजन मेहता कर रहे थे। धरना स्थल से मशाल जुलूस लेकर लाइन से जगन्नाथपुर गोल चक्कर पहुंचकर होमगार्ड जवानों ने एसडीओ समीरा एस को ज्ञापन सौंपा। धरना स्थल पर गुरुवार को भाजपा नेता एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी और रांची के सांसद संजय सेठ पहुँचे थे। झारखंड में 690 नए मरीज मिले हैं, जो रांची से तीन सौ उनहत्तर, बोकारो से सत्ताईस, चतरा दो, देवघर बाईस, धनबाद इकतीस, दुमका सत्रह, पूर्वी सिंहभूम इकहत्तर, गढ़वा तीन, गिरिडीह दस, गोड्डा तीन, गुमला चौदह, हजारीबाग पंद्रह, जामताड़ा छः, खूंटी पाँच, कोडरमा बीस, लातेहार एक, लोहरदगा चार, पाकुड़ इक्कीस, पलामू दो, रामगढ़ बारह, साहेबगंज उन्नीस, सिमडेगा पाँच और पश्चिमी सिंहभूम से ग्यारह मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में एक मरीज की मौत हुई है जो दुमका जिले से हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार एक सौ चौदह है, वहीं एक्टिव केस तीन हज़ार तीन सौ बावन है। भारत में इक्यासी हज़ार तीन सौ अंठानवे नए मरीज मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख तिरसठ हज़ार चार सौ अट्ठाईस है, वहीं कुल एक्टिव केस छः लाख दस हज़ार नौ सौ पच्चीस है।
आज से झारखंड के किसानों के बैंक अकाउंट में आएगी पीएम किसान की आठवीं किस्त। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत केंद्र सरकार देश के किसानों के अकाउंट में सालाना छह हज़ार रुपये ट्रांसफर करती है। बता दें, छह हज़ार रुपये की यह रकम तीन किस्त में सरकार की तरफ से किसानों के बैंक अकाउंट में सीधे ट्रांसफर की जाती है, जबकि इस योजना की तीसरी किस्त जल्द ही किसानों के खाते में आने वाली है। बता दें कि अब तक प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना का लाभ झारखंड के करीब ग्यारह लाख किसान को मिलता है। रांची में बिना परमिट चल रहे ऑटो। राजधानी रांची के शहरी क्षेत्र में बगैर परमिट ऑटो चलाने वाले चालकों को अब गिरफ्तार किया जाएगा और उनके वाहन जब्त किए जाएंगे। गिरफ्तारी के बाद संबंधित थाना में सान्हा दर्ज कर उनके खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए न्यायालय में अभियोजन दायर किया जाएगा। इस कार्रवाई को लेकर ट्रैफिक एसपी अजीत पीटर ने गुडगुड ने रिपोर्ट तैयार की है, जिसे रिपोर्ट सभी ट्रैफिक थानेदारों को दी गई है। वहीं इसकी मॉनिटरिंग की जिम्मेवारी ट्रैफिक के दोनों डीएसपी को सौंपी गई है। खजाना खाली तो सत्तर प्रतिशत से अधिक राशि कैसे खर्च हुई, बाबूलाल मरांडी। पूर्व मुख्यमंत्री तथा भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने राज्य में पिछले वित्तीय वर्ष 2020-21 में सत्तर फीसद से अधिक राशि खर्च होने के सरकार के दावे पर आश्चर्य व्यक्त किया है। उन्होंने कहा है कि यह राशि कहां और कैसे खर्च हुई, इसका वित्त मंत्री हिसाब दे। यह सवाल भी उठाया है कि राज्य सरकार पूरे वर्ष खजाना खाली होने का रोना रोती रही, फिर इतनी राशि खर्च कैसे हुई। मंत्री जगरनाथ महतो की फिर बिगड़ी तबीयत। झारखंड के मंत्री जगरनाथ महतो की तबीयत फिर बिगड़ गई है। बताया जाता है कि चेन्नई में ही रह रहे मंत्री के सीने में दर्द की शिकायत होने पर उन्हें एमजीएम में शिफ्ट किया गया है। हालांकि उनके बेटे अखिलेश महतो से पूछे जाने पर कहा कि मंत्री पूरी तरह स्वस्थ हैं, अभी कोई समस्या नहीं है। संक्रमण को दोबारा बढ़ने से राज्यपाल चिंतित। झारखंड के राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने झारखंड सहित पूरे देश में एक बार फिर कोरोना वायरस के तेजी से हो रहे प्रसार पर चिंता व्यक्त की है। उन्होंने राज्यवासियों से मास्क पहनने तथा शारीरिक दूरी के नियम का अनुपालन अनिवार्य रूप से करने की अपील की है। राज्यपाल ने कहा कि देश में पूरे युद्ध स्तर पर कोरोना टीकाकरण का कार्य चल रहा है, लेकिन हमें सतर्कता भी बरतनी होगी। दवाई के साथ कड़ाई का भी लोगों को पालन करना होगा। झारखंड में संक्रमण जांच अनिवार्य, आदेश जारी। स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने राज्य में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए कोरोना जांच की गति बढ़ाने के निर्देश सभी उपायुक्तों को दिए हैं। इसके तहत उन्होंने ज्यादा जोखिम वाले सभी मरीजों तथा वैसे सभी लोगों की कोरोना जांच के आदेश दिए हैं जो प्रतिदिन कई लोगों से संपर्क में आते हैं। बता दें, इनमें बैंक कर्मी, डाकघर कर्मी, दुकानदार, हॉट बाजार के दुकानदार, hotel staff, driver, front desk workers, food delivery workers, courier staff आदि शामिल हैं।
झारखंड में 30 प्रतिशत दिव्यांगों को प्रमाण पत्र, इक्कीस प्रतिशत लेते हैं लाभ। दिव्यांगों को सरकारी योजनाओं में लाभ तथा शिक्षा व नौकरी में आरक्षण का लाभ लेने के लिए उनके पास दिव्यांगता प्रमाण पत्र अनिवार्य रूप से होना चाहिए। बता दें, दिव्यांगता के प्रकार तथा स्थिति के आधार पर यह प्रमाण पत्र संबंधित जिले के सिविल सर्जन द्वारा जारी किया जाता है। झारखंड की बात करें तो यहाँ तीस पॉइंट तीन जीरो फीसद दिव्यांगों को यह प्रमाण पत्र मिला है। यह राष्ट्रीय औसत से बेहतर है क्योंकि पूरे देश में अट्ठाईस पॉइंट आठ जीरो फीसद को ही यह प्रमाण पत्र मिला है। बता दें, केंद्रीय सांख्यिकी एवं क्रियान्वयन मंत्रालय द्वारा पिछले माह के अंतिम सप्ताह में जारी रिपोर्ट में यह बात सामने आई है। Hemant Soren की बीजेपी को चुनौती, सरकार गिराने से पहले नेता प्रतिपक्ष बना ले। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने भाजपा को खुली चुनौती दी है। ममता बनर्जी के विपक्ष के नेताओं को लिखे गए पत्र पर प्रतिक्रिया देते हुए बोले मुख्यमंत्री, यह आने वाले वक्त के लिए अच्छा संकेत नहीं है। झारखंड में झामुमो, कांग्रेस और राजद के महागठबंधन की सरकार गिराने संबंधी बयानों पर हेमंत ने ताजा कसते हुए कहा कि भाजपा झारखंड में पहले नेता प्रतिपक्ष तो बना ले, फिर सरकार गिराने की बात सोचे। गुमला में डायन बिसाई के संदेह में हत्या, पाँच गिरफ्तार। गुमला जिले के रायडीह थाने क्षेत्र के परसा नावाटोली गांव निवासी रंथू मुंडा की हत्या डायन बिसाई के संदेह में गांव के युवक ने टांगी से काटकर बुधवार की रात कर दी। घटना की सूचना मिलने पर रायडीह पुलिस गुरुवार को गांव पहुंची। पुलिस ने इस हत्याकांड में गांव के पांच युवक को गिरफ्तार कर लिया है। 45 वर्ष से ऊपर की वैक्सीनेशन शुरू, लगी लंबी कतार। केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के निर्देश के आलोक में राजधानी रांची में गुरुवार को वैक्सीनेशन की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई। बता दें, 45 वर्ष अथवा इससे अधिक उम्र के लोग बड़ी संख्या में वैक्सीन लेने विभिन्न स्वास्थ्य केंद्रों पर पहुंच रहे हैं। बता दें, राज्य के सभी जिलों में कोरोना की वैक्सीन दी जा रही है। राजधानी रांची के सदर अस्पताल में वैक्सीनेशन के लिए लोग की लंबी कतार लगी हुई है। जल संरक्षण के लिए अभियान। पूरे देश में जल संकट की भयावह समस्या को देखते हुए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने देश भर में जलाशयों का जीर्णोद्धार कर जल संरक्षण का संकल्प लिया है। बता दें, संघ के स्वयंसेवक 15 अप्रैल से 15 जुलाई तक अभियान चलाकर नदी, तालाब व अन्य जल स्रोतों को पुनर्जीवित करेंगे। गुणात्मक शिक्षा प्रदान करने का पूरा प्रयास हो राज्यपाल। राज्यपाल सह झारखंड राज्य के विश्वविद्यालयों की कुलाधिपति द्रौपदी मुर्मू से गुरुवार को सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर सोनाझरिया मिंज ने राजभवन में मुलाकात की। वार्ता के क्रम में राज्यपाल को उन्होंने विश्वविद्यालय की शैक्षणिक एवं प्रशासनिक कार्यों से अवगत कराया। राज्यपाल ने विद्यार्थियों के गुणात्मक शिक्षा की दिशा में विश्वविद्यालय परिवार को पूरा प्रयास करने को कहा है।
गांवों में भी बढ़ रहा संक्रमण, जांच की रफ्तार बढ़ाने के निर्देश। झारखंड में कोरोना संक्रमण का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है। चिंताजनक तो यह है कि अब ग्रामीण इलाकों में भी इसका फैलाव होने लगा है। इससे ज़्यादा संकट यह है कि संक्रमण बढ़ने के बावजूद राज्य में कोरोना जांच की रफ्तार काफ़ी धीमी है। स्वास्थ्य सचिव ने उपायुक्तों को लिखा पत्र। स्वास्थ्य विभाग के सचिव कमल किशोर सोन ने कोविड 19 संक्रमण के प्रसार को रोकने, बचाव एवं रोकथाम के लिए होम आइसोलेशन प्रोटोकॉल प्रबंधन संबंधित निर्देश के संबंध में राज्य के सभी जिला उपायुक्तों को पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने कहा है कि मार्च महीने में कोविड 19 के मामलों में वृद्धि हुई है। इकतीस मार्च तक अट्ठाईस सौ पचासी कोविड 19 के मामले आए हैं। इसलिए कोविड 19 अस्पतालों में उपलब्ध ऑक्सीजन तथा वेंटिलेटर का समुचित उपयोग हो। यात्रियों की भीड़ को कम करने के लिए ट्रेनों में अतिरिक्त कोच। यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को कम करने के लिए ट्रेनों में अतिरिक्त कोच लगाए जा रहे हैं। बता दें, ट्रेन संख्या जीरो पाँच जीरो दो आठ गोरखपुर हटिया स्पेशल ट्रेन में 12 अप्रैल से अस्थायी रूप से द्वितीय श्रेणी स्लीपर क्लास के पाँच कोच एवं वातानुकूलित दो टियर एक कोच कुल छः अतिरिक्त कोच लगेंगे। धन्यवाद।